तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं क्यों होता है गुदगुदी ठीके जब प्यार होता है तो नींद चैन चला जाता है बहुत लोग सुने हो नींद चैन चला गया धरकने बढ़ जाती है तो आज के इस वीडियो में रीजन जानने वाले कि आखिर दिल धरकता कै से हैं, यानि धड़कन क्यों बढ़ जाती है, प्यार होता है तो, अब तुमनों सोच दो निधी में भी क्या टॉपिक है, अरे साइन्स वाली बात है बच्चा, ठीक है, ये साइन्स है इसके पीछे, और आपको जानकर हिरानी होगा, कि प्यार का कनेक्शन दिल से होता ही नही कि जितने भी राज्या, मंजनू, प्रेमी, प्रेमीका, रोमियो, जूलियेट ये लोग घूम रहे हैं ना, भया, गड़बड उनके दिल में नहीं, गड़बड उनके दिमाग में था, तो आईए, इस वीडियो में चर्चा करेंगे, कि आखिर क्या रीजन है, जिसके अंजली, ठीके ये वाली फीलिंग आने लगती है, ऐसा क्या है, ऐसा क्यों होता है, इस वीडियो में हम जानेंगे, तो आईए, यहाँ पर जानेंगे, कि लव हार्मोन, यानि प्यार वाला जो हार्मोन है, उसका नाम है ऑक्सीटोसिन, यानि जब आप लोग इस सुनते हो, कि प्यार हुआ, तो दिल की धड़कने तेज हो गई, प्यार हुआ, तो नींद चैन चला गया, उसके पीछे हमारा दिल जिम्मेदार नहीं होता, बलकि उसके पीछे जिम्मेदार होता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन, ऑक्सीटोसिन हार्मोन को ही लव हार्मोन के नाम से जाना ज नहीं है ठीक है आप नोटिस की यह होगे कि 12 साल से पहले की जो अवस्था होती है बच्चे की वो हमेंशाल दोस्त लड़के-लड़किया साथ में बैठते खेलते उनके बीच में कुछ नहीं होता लेकिन जैसे यह वो बच्चा 12 साल की बाद की आवस्था में आता है बारा साल तो एक बात बताओ क्या किसी को देखकर आपको भी? कुछ-कुछ होता है? अगर हां तो जानलीजिये कि इसके लिए आपके भीतर मौजुद लव हार्मोन जिम्मेदार है। फिर बोल सकते हैं कि दो लोगों के बीच में अट्रेक्शन के लिए जिम्मेदार होता है, जिसे आप चाहते हैं, उसे देखने के बाद ये लव हार्मोन की जो मात्रा होती है, वो बढ़ जाती है, ठीके जिसे आप किसी को भी पसंद करते हो, आप जैसी अचानक से देखोगे हाइपोथैलिमस सक्रिय होगा, और वो सक्रिय होकर कौन सा हार्मोन, लव हार्मोन को क्या कर देता है, सक्रिय कर देता है, निसकासित करने लगता है, केवल आपकी भावनाव को ही सक्रिय नहीं करता, इसके अलावा भी पुरानी मानसपेशियों को नई तरह से काम करने में भ बड़े अच्छे हैं, हमको बड़ा जल्दी प्यार हो जाता है, तो उनमें ऑक्सिटोसिन हार्मोन की मात्रा बड़ा ज्यादा हो गया, उसको कम कर ले, ठीके, और वही जो ऑक्सिटोसिन हार्मोन है, ये सिर्फ प्यार के लिए ही नहीं, ऐसा नहीं कि ये किवल फिलिंग्स के लिए भी क्या है बहुत ही ज्यादा यूसफूल है आगे बढ़ते हैं आगे कुछ और लव हार्मोन के बारे में ही बात करते हैं किसी से प्यार हो जाए तो पेट में गुदगुदी होने लगती है ठीके आगे उसकी नींद क्यों उड़ जाती है भूख प्यास बंद होने होता है ठीके हर कोई प्यार को नहीं समझ सकता ठीके प्यार भी प्यार वाले समझ सकते हैं ठीके तभी तो हम सभी समझते हैं कि प्यार इसको महबत का मामला दिल से जुड़ा है लेकिन साइंस ऐसा नहीं मानता विज्ञान का मानना है कि कुछ-कुछ होता है वाला जो फीलि प्यार के लिए, समझे, अब जानते हैं लव हार्मोन है क्या, तो जब किसी खास इंसान के प्रती, प्यार आता है, तो इस एहसास का कारड़ होता है, ओक्सिटोसीन हार्मोन, यह जडूरी नहीं है, कि ये केवल जो बच्चों को लगता है कि प्यार तो केवल दो, एक लड़का और लड़की के बीच में होगा, तो ये गलत है, मा और बच्चे के बीच में भी प्यार होता है, उस दौरान भी ये हार्मोन निकलता है, जब एक मा अपने बच्चे के सर पर हाथ रखती है, तो उ वाइफ पार्टनर का एहसास भी हो सकता है, कपल का प्यार भी हो सकता है, इस तरह की फीलिंग के बाद, ऑक्सी टोशीन हमारे दिमाग में हाइपो थैलिमस के नीचे वाले हिस्से में मौजूद प्यूस ग्रंती से निकलता है, जब भी आपको कोई पसंद आता है, किसी का एह एलिमस गरंती है, वो सक्रिय होती है और वो एक हार्मोन निकालती है, जिसे ऑक्सी टोसीन या फिर लव हार्मोन के नाम से हम जिसे जानते हैं, आगे किसी को देखकर क्यों धड़कता है दिल, अब एक सवाल का जवाब इसका आप लोगों को देना बहुत जरूरी है, बहु पूचा जा तो यह कही काम होता है, क्या रुधीर को पंप करना, रुधीर को सरीर के समस्त भागों तक पहुचाना, ठीके, सरीर को क्या करना, दुरस्त रखना, फिर भी कहा जाता है कि उनकी धड़कने अचानक से बढ़ गई, फिर भी, बताव धड़कन का काम तो केवल ए बढ़क रहा है, दर असल जब हम ज्यादा डर में होते हैं, या खुस हो जाते हैं, जब हम ज्यादा क्या डरे हो, या फिर ज्यादा खुस हो जाते हैं, या फिर एक्साइटेड हो जाते हैं, तो हमारे सरीर से क्या निकलता है, कैटे कोला माइन, ठीके, एक कैमिकल होता है, जो active हो जाता है ठीके और यह हमारे kidney के पास की endocrine ग्रंथी से निकलता है यह दो को kidney के ऊपर एक topinuma ग्रंथी होता है endocrine ग्रंथी उससे एक रसायन निकलता है जिसका नाम क्या है आपको पता चल गया catacola mind याद रखना उसरा sign का नाम है catacola mind clear यह आपका क्या होता है सकरी होकर उससे स्त्रावित होने लगता है और नसो को signal भेजता है कई reports में भी इस बात का पता चला है कि दिल और दिमाग की सेहत एक दूसरे से connect है कहीं न कहीं हमारा दिल और दिमाग क्या है connect है ठीके यही कार है कि दिमाग से signal मिलने के बाद तुरंत बाद क्या होगा दिल की धड़कनों पर असर पड़ता और आपका दिल बहुत तेजी से धड़कने लगता है तो आज के इस वीडियो में हमने आपको बताया जब प्यार किया तो डरना क्या मतलब आपको इस वीडियो में हमने समझा है तुर्ट कै ow मेरे स्टुडें पर दelने लगता है hadidden हो जाता है ऐसा क्यों होता है हमने आपको ये भी बता दिया कि दिल का धड़कन जो प्यार के वक्त आपको तेज़ देखने को मिलता है किसी को देख कर धढ़कने बढ़ जाती है कि सासे तेज़ कंसे चलने से लगता ह ठीके तो वो किसके वज़़े से होता है और याद रखना लव हार्मोन के नाम से ओक्सिटोसिन हार्मोन को जानते यह हार्मोन क्या होता है आपके सरीर में वो लव के द्वारा होने वाली जो क्रियाएं होती है नींद नहीं आना भूक नहीं लगना चैन चला जाना ठीके तो वो सारी चीजे ऑक्सिटोसिन हार्मोन के वज़े से होती है, अगर आप उस हार्मोन को कंट्रोल कर लो, तो आपके सरीर में प्यारवाला फीलिंग्स आएगा ही नहीं, समझें, तो उसको कंट्रोल करने के लिए हाइपोथैलमस को कंट्रोल करना होगा, नेक्स्ट वीडियो मे इतना ही मिलते हैं, आपसे नेक्स्ट वीडियो में जहां चर्चा करेंगे, बात करेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक पर कि किस तरीके से हम ऑक्सिटोसिन हार्मोन की लेवल को कम कर सकते हैं, हम प्यार में पढ़ने से बच सकते हैं, इस वीडियो में सर्फ इतना ही, खबात थे जब कर दो दोगाद सकता है